गाजा पर Israel ने हवाई हमला किया है। जबालिया कैंप में बड़ी तबाही हुई है। बम धमाके से बड़ा इलाका खंडर में तब्दील हो गया है। धमाके से बना है बहुत बड़ा घंट गड्ढा भी। जबालिया कैंप पे देखिए किस तरह की तबाही हुई है। एक बड़ा गड्ढा दिखाई दे रहा है जो बन गया है यहाँ पर। ये बड़ा हमला किया गया, बम धमाका हुआ। गाजा पर Israel का ये बड़ा हवाई हमला। तो किस तरह से गाजा में लगातार हवाई हमले और ग्राउंड एक्शन दोनों किया जा रहे हैं Israel द्वारा। वैसे तो चौबीस घंटे पहले ही Israel का गाजा में अटैक का तीसरा चरण शुरू हो चुका है, लेकिन जानते हैं Israel ने गाजा पट्टी पर कंट्रोल करने के लिए सात चरण में बारूदी ऑपरेशन को अंजाम देने का ब्लूप्रिंट तैयार किया है। यकीन मानिए, अगर I D F अपने मिशन में कामयाब रहा तो फिर गाजा का खंड खंड होना तय है, गाजा का दो हिस्सों में बंटना तय है और इसके साथ ही गाजा पट्टी से Hamas का वजूद मिटना भी तय है। आखिर कैसे, देखिए सुपर एक्सक्लूसिव रिपोर्ट में।
गाजा का असली विनाश अभी बाकी है। गाजा में भीषण तबाही अभी बाकी है। गाजा का कोना कोना बारूद से दहलना अभी बाकी है, क्योंकि गाजा पट्टी में चौबीस घंटे पहले I D F यानी Israel डिफेंस फोर्स के ऑपरेशन का तीसरा फेज शुरू हो चुका है, जिसका सबूत है उत्तरी गाजा से सामने आई ये तस्वीरें। सैकड़ों की तादाद में Israel सेना के विध्वंसक टैंक, आर्टिलरी और तोपें गाजा के बैटल ग्राउंड में मोर्चा संभाल चुके हैं। हजारों की तादाद में I D F के कमांडो हाईटेक हथियारों के साथ कॉम्बैट ऑपरेशन के लिए तैयार हैं। और जानते हैं, इजरायली पी एम नेतन्याहू ने भी ऐलान कर दिया है कि गाजा के विनाश का काउंटडाउन ऑन हो चुका है।
Calls for a ceasefire are calls for Israel to surrender to Hamas, to surrender to terrorism, to surrender to barbarism. That will not happen. Israel will fight. Since October seventh, Israel has been at war. Israel did not start this war. Israel did not want this war. But Israel will win this war.
नेतन्याहू के तेवर इस बात के साफ और सीधे संकेत दे रहे हैं कि अब Israel रुकने वाला नहीं, हर हाल में Hamas का दी एंड होगा। और यह कैसे होगा शायद ये बताने की जरूरत नहीं है। जंग के पच्चीसवें दिन गाजा से सामने आई तस्वीरें इस बात का खुद सबूत दे रही हैं। दरअसल सैटेलाइट कैमरे में गाजा पट्टी की कुछ तस्वीरें कैप्चर हुई हैं, जिसमें यह दावा किया जा रहा है कि इजरायली सेना और उसके टैंक गाजा में करीब पांच किलोमीटर भीतर तक घुस चुके हैं। और फिलहाल गाजा के मौजूदा हालात कैसे हैं वो भी जान लीजिए। टीवी स्क्रीन पर गाजा पट्टी का जो आप थ्री डी मैप देख रहे हैं, उसमें उत्तरी गाजा की तरफ से जो पहला हिस्सा दिखाई दे रहा है वहां अब इजरायली फोर्स का कब्जा हो चुका है। अब बात दूसरे हिस्से की। दरअसल ये गाजा का वो इलाका है जहां मौजूदा वक्त में I D F और Hamas के बीच आमने सामने की लड़ाई जारी है। वहीं गाजा पट्टी का जो बाकी बचा इलाका है, यानी तीसरा हिस्सा, फिलहाल उस पर फिलिस्तीनी रेजिस्टेंस यानी Hamas का कंट्रोल है। गाजा से जो सबसे ताजा अपडेट सामने आ रहा है वो ये कि इजरायली सेना के कमांडो और सैकड़ों की तादाद में टैंक गाजा के मुख्य उत्तरी शहर पर पूर्व और पश्चिम से अटैक कर रहे हैं। इसके अलावा ये टैंक गाजा शहर की मुख्य सड़क के चौराहे पर पहुंच चुके हैं। यहां पर भी जमीनी हमले जारी हैं। और जानते हैं, अभी तो तीसरे चरण का सिर्फ आगाज भर हुआ है। यकीन मानिए, गाजा के खिलाफ I D F के सेवन स्टेज अटैक प्लान के पूरे होते ही गाजा खंड खंड हो जाएगा, दो हिस्सों में बंट जाएगा। आखिर कैसे, यह भी जान लीजिए।
Hamas के खात्मे के लिए गाजा पट्टी पर टोटल कंट्रोल के लिए Israel ने जिस सेवेंथ स्टेज अटैक प्लान की रणनीति बनाई है वो कुछ इस तरह है। मसलन गाजा पट्टी में Israel के मिलिट्री ऑपरेशन का पहला चरण था गाजा पट्टी पर लड़ाकू विमानों से एयर स्ट्राइक करना, रॉकेट और मिसाइलों से प्रहार करना, जो पूरा हो चुका है। वहीं दूसरा चरण था उत्तरी गाजा के बॉर्डर से ग्राउंड ऑपरेशन का आगाज करना, यानी जमीनी आक्रमण, जिसे I D F ने कंप्लीट कर लिया।
मगर अब I D F का तीसरा स्टेज शुरू हो चुका है, जिसमें इजरायली सेना उत्तरी गाजा में मौजूद Hamas के चार सौ किलोमीटर लंबी सुरंगों के नेटवर्क को तबाह करेगी। इसके बाद शुरू होगा I D F का चौथा चरण, जिसमें ओवरग्राउंड बंकर यानी अस्पताल, मस्जिद और स्कूलों के नीचे मौजूद Hamas के ठिकानों को ध्वस्त किया जाएगा। जी हां, शुरुआती चार स्टेज को पूरा करने के बाद Israel की सेना पांचवें चरण का आगाज करेगी, जिसके तहत भूमध्य सागर से सटे गाजा के तटीय इलाकों की घेरेबंदी की जाएगी ताकि Hamas का समंदर से कनेक्शन भी टूट जाए। यही छठे चरण में इजरायली सेना की एक टुकड़ी दक्षिणी गाजा में मौजूद राफा क्रॉसिंग को ब्लॉक करेगी ताकि Hamas के लड़ाके इस इलाके से भागने की कोशिश न कर सकें। और सबसे आखिर में यानी सातवें चरण में I D F गाजा के साले अल-दीन हाईवे पर कब्जा करेगी ताकि गाजा पट्टी दो हिस्सों में बांटी जा सके और इजरायली सेना गाजा के कब्जे वाले इलाके को नो मैंस लैंड घोषित कर सकती है, जिसका मकसद यह है कि भविष्य में किसी भी तरह के हमले का खतरा ही पैदा ना हो।
युद्ध के तीसरे चरण के आगाज के साथ ही इजरायली सेना पहली बार उत्तरी गाजा में मौजूद है। Hamas की टनल्स में दाखिल भी हो चुकी है। इतना ही नहीं, इजरायली डिफेंस ने गाजा ऑपरेशन के एक्सपर्ट यारो फिकलमैन को बॉर्डर पर भेज दिया है ताकि किसी भी तरह की कोई चूक ना हो। शायद यही वजह है कि बीते चौबीस घंटों में I D F ने Hamas के छह सौ से ज्यादा टारगेट यानी ठिकानों को तबाह कर दिया है। वहीं बात अगर बीते चार दिनों की करें तो सत्ताईस अक्टूबर को एक सौ पचास ठिकाने तबाह, अट्ठाईस अक्टूबर को चार सौ पचास ठिकाने तबाह, उनतीस अक्टूबर को छह सौ ठिकाने तबाह और तीस अक्टूबर को भी छह सौ ठिकाने तबाह हुए। वैसे तो बीते पच्चीस दिनों से गाजा में बारूदी कोहराम जारी है। बीते पच्चीस दिनों से Israel का विध्वंसक प्रहार जारी है। बीते पच्चीस दिनों से गाजा का विनाश जारी है। लेकिन इसके साथ साथ वेस्ट बैंक में भी इजरायली ब्रिगेड का अटैक ऑपरेशन रफ्तार पकड़ चुका है।
ताबड़तोड़ अंदाज में वेस्ट बैंक पर हमले किए जा रहे हैं। वहीं खबरें यह भी सामने आ रही हैं कि वेस्ट बैंक में मौजूद Hamas के चीफ सेक्रेटरी सालेह अल अरौरी के घर को I D F ने प्रचंड हमले में तहस नहस कर दिया है। मतलब ये कि गाजा से वेस्ट बैंक तक जहां भी Hamas की जड़ें मौजूद हैं, उन्हें जमीन से उखाड़ फेंकने के लिए Israel पूरी तरह से तैयार है। लिहाजा ये बात साफ हो चुकी है कि आज नहीं तो कल Hamas का संपूर्ण विनाश तय है, चाहे Israel को इसके लिए कोई भी कीमत क्यों ना चुकानी पड़े। Bureau report, T V nine Bharatvarsh.